नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि। इस वक्त की बड़ी खबर पश्चिम बंगाल से आ रही है। आपको मैंने कल डिटेल में बताया था, पश्चिम बंगाल में सियासत चरम सीमा पर है। Governor versus Mamata Banerjee, governor versus CM. अब इस मामले पर टीएमसी और BJP एक साथ भिड़ने को तैयार है। और बता दें आपको, भारतीय जनता पार्टी ने इस बात पर हल्ला बोल किया हुआ है। वहीं गवर्नर का बड़ा बयान, पश्चिम बंगाल महिलाओं के रहने लायक नहीं है। इस वक्त की बड़ी खबर आप देख रहे हैं, पश्चिम बंगाल के गवर्नर सीवी आनंद बोस ने यह बड़ा हमला टीएमसी पर घेरा है, टीएमसी पर बोला है और कह दिया कि पश्चिम बंगाल महिलाओं के रहने लायक नहीं है और तत्काल तरीके से इस पर एक्शन लेना चाहिए। बता दें आपको, महिला के साथ जो मारपीट हुई थी दर्शकों, रोशनेरा खातून BJP की समर्थक थी, भारतीय जनता पार्टी से ताल्लुक रखती थी और उनको पीटा गया, सड़क पर घसीटा गया, कपड़े फाड़े गए। वो देखकर, वो मार्मिक दृश्य देख करके सबके रोंगटे खड़े हुए कि व्हाट्स गोइंग ऑन पश्चिम बंगाल और ये महिलाओं के साथ क्या हो रहा है। Women are not safe in Paschim Bengal, question mark, big big question mark is arising. और बता दें आपको, यहां पर पश्चिम बंगाल की बात करें, पश्चिम बंगाल में दो हफ्ते में ग्यारह मारपीट की घटनाएं आ चुकी हैं और एक ही ये मामला नहीं है, एक वृद्धा को तो उसकी जान ले ली गई, उसने केवल टीएमसी समर्थक को गधा कह दिया था। उसके बाद उस टीएमसी समर्थक ने, टीएमसी का नेता इतना पीटता है उस वृद्ध महिला को कि उनकी जान निकल जाती है पास के अस्पताल ले जाते वक्त। ये तो हो रहा है पश्चिम बंगाल में। अग्निमित्रा पॉल ने बड़ा हमला बोला है, गवर्नर को देखिए फंसाने की कोशिश की जा रही है। यह भारतीय जनता पार्टी ने कहा है कि गवर्नर को फंसाने की कोशिश हो रही है, यानी कि गवर्नर के बारे में जो महिला सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुकी है, यौन उत्पीड़न का केस है और यहां पर मांग कर रही है, मांग रखी है उस महिला ने, और इसके साथ ही गवर्नर ने कहा कि फंसाने की कोशिश है। अग्निमित्रा पॉल हैं, BJP की नेता हैं, बड़ी लीडर हैं पश्चिम बंगाल में। उन्होंने कहा कि यहां पर पूरी की पूरी गवर्नर को फंसाने की कोशिश हो रही है और ये तमाम तरीके से पश्चिम बंगाल में टीएमसी करा रही है। अब देखिए ना, सदन में पश्चिम बंगाल की घटना को लेकर पीएम Modi भी अपने आप को रोक नहीं पाए दर्शकों। उन्होंने क्या कहा था? उन्होंने कहा पश्चिम बंगाल में महिला को घसीटा जा रहा है, वो वीडियो वायरल हो रहा है, प्रतिनिधित्व के मुंह पर ताले लगे हैं, कोई उस महिला को बचाने नहीं आता है। और इनके जो अपने आप को महिला नेता कहते हैं, पश्चिम बंगाल की नेत्री mamata banerjee पर देखिए, एकमात्र महिला मुख्यमंत्री हैं और उसके बावजूद भी बिल्कुल हल्ला बोल किया हुआ है। पश्चिम बंगाल में जो मन वो इंसान कर सकता है, खास करके टीएमसी पार्टी। टीएमसी पार्टी महिलाओं को यहाँ पर किसी भी तरीके से प्रताड़ित कर सकती है, टीएमसी पश्चिम बंगाल में कहीं भी भीड़ को जमा कर सकती है, टीएमसी को जो मन वो कर सकती है, लेकिन BJP और तमाम लीडर्स अलग-अलग पार्टियों के वो ऐसा नहीं कर सकते। संदेश खाली के मुद्दे पर पश्चिम बंगाल को mamata banerjee को प्रधानमंत्री ने सदन के अंदर घेरा और इसके बाद सुकांत मजूमदार कह रहे हैं यहां पर कि देखिए पश्चिम बंगाल में जो हो रहा है उसकी आवाज सदन तक पहुंची है और प्रधानमंत्री जी ने आश्वासन दे दिया ये बोलकर।
देखिए, लोकसभा और राज्यसभा के प्रोसीडिंग्स में ऐसा नियम है कि अगर कोई रॉन्ग स्टेटमेंट देता है, गलत तथ्य देता है, तो उसे हटाना जाना चाहिए। लेकिन आज टीएमसी बोल सकते हैं क्या कि कोच बिहार को लेकर या संदेशखाली को लेकर आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने जो बात बताई है वो झूठ है क्या? चोपड़ा में जो घटना घटी, कपल को के साथ मारपीट किया गया और उनके विधायक बोल रहे हैं कि मुस्लिम राष्ट्र है, ये आ, क्या झूठ बात है क्या? तो ऐसी लेटर वो बहुत सारे लिख सकते हैं, लेकिन ये सच है कि घटना घटी है और ये जो घटना घटी है वो मानवता को नहीं, पूरे मानवता के साथ साथ देश को भी शर्मसार किया है। और पूरे देश को, देश का एक अंग राज्य है जहां पे ऐसा घट रहा है, विदेश में भी ये भारत की छवि को धूमिल करता है।
उन्हें गुमराह किया जा रहा है, बंगाल की छवि को गलत तरीके से पेश किया जा रहा है।
देखिए, बंगाल की छवि को mamata banerjee ने बिगाड़ दिया है और गुमराह करने की जगह नहीं है। mamata banerjee अच्छी पेंटर है, फोटो वोटो ड्राइंग करती थी पहले, करोड़ों में खरीदी, खरीदा जाता था, लेकिन आज तो कोई नहीं खरीदता, इसलिए अभी सिर्फ वो एक ही कलर यूज कर रही है, वो ब्लैक कलर। ब्लैक कलर देखिए, बंगाल का जो छवि है उसको धूमिल कर दिया mamata banerjee.
और प्रधानमंत्री ने कहा देखिए पश्चिम बंगाल में जो हो रहा है उससे लज्जा आती है। प्रधानमंत्री ने साफ कह दिया कि ये क्या हो रहा है पश्चिम बंगाल में, mamata banerjee अपने आप को और पूरे पश्चिम बंगाल को बिल्कुल संभाल नहीं पा रही हैं। महिलाओं के साथ अत्याचार पश्चिम बंगाल में बढ़ता जा रहा है। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल ने कहा mamata banerjee का बंगाल महिलाओं के रहने लायक नहीं है। बहुत बड़ी टिप्पणी गवर्नर की। और गवर्नर ने अभी देखिए यहां कहा था कि जल्द ही राजभवन खाली कर दे पश्चिम बंगाल की पुलिस, लेकिन पश्चिम बंगाल की पुलिस ने वो खाली नहीं किया था। और आपने देखा होगा इसी मामले पर सियासत भड़की थी जब BJP के तमाम नेताओं को शेल्टर लेना पड़ा दर्शकों। और यहां पर कई ऐसे नेता हैं भारतीय जनता पार्टी के जिन्होंने कहा था कि हम सेफ नहीं हैं, हम यहां पर पश्चिम बंगाल में सेफ नहीं हैं और पश्चिम बंगाल में टीएमसी के जो गुंडे हैं हमें पीट रहे हैं, हमारे गांव तक पहुंच रहे हैं और कई महिलाओं का दरवाजा खटखटाते हैं, कहते हैं कि तुमने BJP को वोट कैसे दिया। मतलब कि आतंक का दूसरा पर्याय हम कहते थे अतीक अहमद, आपको याद है ना अतीक अहमद, आतंक का दूसरा पर्याय अतीक अहमद। और क्या पाकिस्तान, क्या आईएसएस। और देखिए यहां पर बातचीत की जाए तो आतंक का दूसरा पर्याय क्या हो चुका है, पश्चिम बंगाल टीएमसी। मतलब कि धराशायी एकदम प्रशासन कोई मुस्तैदी नहीं। पश्चिम बंगाल की पुलिस सपोर्ट करती है टीएमसी नेताओं के गुंडई को, और मैं ऐसा गुंडई इसलिए कह रही हूं, जनता देखिए लिख रही है पश्चिम बंगाल में गुंडे सेफ हैं, आम इंसान ठीक नहीं है, आम इंसान के साथ सबसे ज्यादा वहां ज्यादती हो रही है। पश्चिम बंगाल महिलाओं के लिए सेफ नहीं है, संदेश खाली का मुद्दा देख लीजिए, चार महीने में इस चुनाव के दौरान कितनी हत्याएं, कितनी मारपीट, कितनी नजरबंद करके रखा गया लोगों को, और कितना ज्यादा सड़क पर लहूलुहान स्थिति। तो ये सब देखिए दिखाता है कि पश्चिम बंगाल में हर एक दिन आपको सुनकर यहां पर आश्चर्य नहीं होगा, क्योंकि ये आम बात हो गई है पश्चिम बंगाल की। ये शर्म आती है हमें ये कहते हुए कि पश्चिम बंगाल भारत का वो अंग है जहां महिलाएं सेफ नहीं है। बहुत बड़ी खबर है ये, और पश्चिम बंगाल में महिला सेफ नहीं है। हालांकि जो गवर्नर के साथ यौन उत्पीड़न का मामला लगाया गया है, एक महिला ने लगाया, अब देखने वाली बात होगी यहां पर पश्चिम बंगाल की mamata banerjee ने भी इस बात को लेकर गवर्नर पर हमला बोला है। तो दोनों हो चुका है, गवर्नर ने ममता पर, ममता ने गवर्नर पर। अब देखते हैं कोर्ट में कौन सही घोषित होता है, लेकिन देखिए यहां पर स्थिति बिल्कुल धराशायी हो रही है। देखने वाली बात होगी पश्चिम बंगाल में आखिर महिलाओं के साथ बीच बचाव करने वाले और बचाव करने वाली पार्टी कौन सी उभर कर आती है। हालांकि BJP ने पूरी जान झोंकी है कि पश्चिम बंगाल में भले हमारा आधार खिसका, अब देखिए दर्शकों इस बार सीटें कम हो गई, लेकिन पश्चिम बंगाल में BJP ये कोशिश कर रही है कि हम जो भी हो उसी लगन से, उसी मेहनत के साथ आगे बढ़ें और जल्द ही mamata banerjee की पोल खोलें और ताकि हमें लोग भी सपोर्ट करें। लेकिन अब देखिए वोट तो खैर टीएमसी को ही लोग दे रहे हैं, इसीलिए टीएमसी बार बार विजय हो रही है। आपकी क्या राय है, आप जरूर कमेंट में हमें बताइएगा। बहुत ये संवेदनशील मामला है, महिलाएं पश्चिम बंगाल में सेफ नहीं है, ऐसा पश्चिम बंगाल के राज्यपाल का कहना है। आपकी क्या राय है, कमेंट कीजिए। शुक्रिया।